Hello friends, welcome to our channel. देखिए फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में हमें 3phace का 3hp motor fix करने का दिखाए हैं। अभी उसका पैनल फिक्स करने का दिखाते हैं। अगर आपको मोटर फिक्सिंग का वीडियो अगले वीडियो में डाला हूँ, मैं लास्ट वीडियो में डाला हूँ, देखिए। और उसका वायरिंग और उसका पैनल कैसे फिक्स करते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। देखिए अभी इसको पहले क्या करें, चिपिंग कर ले रहा हूँ मैं फ्लोरिंग में। यहाँ पे 1 इंच का पाइप डालूंगा और वहाँ पे सम्प में 2 मोटर रहते हैं, उसको 6 स्क्वायर वायर का वायरिंग करके डालूंगा मैं, क्योंकि फ्लोरिंग में रहते हैं ना, इसलिए सॉल्वेंट डाल के डाल रहा हूँ, पानी अंदर गए ना इसका, उसके लिए फ्लोरिंग में रहने की वजह से थोड़ा गम डालना है। वहाँ पे बारिश पड़ता रहता है, पानी पूरा जाता रहता है, इसलिए देखिए हम लोग चिपिंग कर लिए हैं और अभी पाइप भी सेटिंग करके वायर भी खींच के आपको पैनल में फिक्स करके दिखा देता हूँ ऑन करके। देखिए फ्रेंड्स, हमको रेड येलो ब्लू चाहिए, हमको ब्लू येलो है और रेड नहीं है, इसलिए मैं ब्लैक ले लिया हूँ। ये दूसरी मोटर का है और ये दूसरी 2 मोटर है उसमें। अभी देखिए यहाँ से हम लोग 6 वायर डाले हैं। गम क्यों डाल रहा हूँ, वहाँ पानी ज़्यादा रहता है ना, इसलिए कभी-कभी बारिश की वजह से क्रैक्स हो गए तो बारिश में पानी चल जाता, गया तो भी कुछ नहीं होता, लेकिन सेफ्टी अच्छा रहेगा ना। देखिए अभी हम लोग 2 मोटर है इसमें। लास्ट टाइम मोटर फिक्सिंग का वीडियो दिखाया हूँ फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको समझ में आया तो इसके पहले का वीडियो देखिए। और मेरे वीडियोस आपको पसंद आएंगे तो सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स, और लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और आपको कुछ भी डाउट हो तो मुझे कमेंट कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, हम लोग दाल ले रहे हैं, ये पिलर के पास लेके आया हूँ मैं, वहाँ से सम्प से। देखिए फ्रेंड्स, अभी हम लोग को पूरा वायरिंग डाल लिए हैं हम लोग। थोड़ा सा गम लगा लेते हैं, यहाँ पे गम लगाएंगे तो सेफ्टी रहेगा, इसके पहले भी बताया तो मैं। अभी देखिए यहाँ पे थोड़ा बेंड डाल लेते हैं, 2 बेंड लगेगा। देखिए फ्रेंड्स, अभी ये बेंड डाल लिए हम लोग।
और मेरा चैनल आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। व्यूज़ तो आ रहे हैं फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कोई नहीं कर रहे हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखिए अभी अभी और एक एक बैंड डाल ले रहे हैं। देखिए अभी हम ऊपर तक पाइप रेसिंग करेंगे। देखिए अभी पाइप भी डाल ले हैं। ऊपर में एक बेंड डालेंगे। देखिए अभी ऊपर में बेंड डाल के पैनल फिक्स कर देते हैं फ्रेंड्स। पैनल को फिक्स करके कनेक्शन कर देते हैं। देखिए अभी कनेक्शन करके आपको मोटर ऑन करके मैं दिखा देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, अभी हम लोग पैनल में वायर छोड़ लिए हैं और नीचे में और एक पैनल आता है दूसरा मोटर का, उसका छोड़िए, वो होल्स कर रहा हूँ तो वायर छोड़ देता हूँ उधर में। देखिए ये बॉक्स में अंदर में एक पैनल आएगा, ये आके थ्री एच पी का 3phace पैनल है, ये स्टार्टर है बोलते हैं, पैनल नहीं बोलते स्टार्टर बोलते हैं, पैनल स्टार्टर भी बोलते हैं। अब इसको अनबॉक्सिंग किए हम लोग, वायरिंग भी कर लिए हैं और फिक्सिंग भी कर दिए हैं स्क्रू डाल के। देखिए स्क्रू डाल रहा हूँ मैं, चार स्क्रू लगते हैं फ्रेंड्स इसको, चार स्क्रू हम फिक्स कर दिए हैं, चार स्क्रू, और उसको लगा के पैनल लगा के कनेक्शन करके आपको मोटर भी ऑन करके दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। और सीमेंट भी जो चिपिंग किए थे हम लोग उसको भी सीमेंट भी कर दिए हैं हम लोग। देखिए अभी ऊपर से वायर ले ले हैं, उसमें तीन वायर आते हैं मोटर से, और ये मोटर है, मोटर का ऊपर में डाला है देखो टू मोटर्स बोल के, इसमें रेड येलो ब्लू देते हैं। हमारे पास रेड वायर नहीं था इसलिए ब्लैक ही मिला है, इसको हम रेड बना लिए हैं। येलो है, ये मोटर से आया हुआ है वायर पूरा।
येलो वायर भी कनेक्शन कर देते हैं। देखिए इसमें येलो वायर कनेक्शन कर दिए हैं और नेक्स्ट ब्लू वायर कनेक्शन करके आपको 3phace का कनेक्शन भी करके दिखा देता हूँ। ये 3phace का मीटर है ना, मोटर है, इसमें 3 फेस आएंगे, इसमें न्यूट्रल नहीं आएगा। और एक बात है फ्रेंड्स, ये है ना सभी काम जानने वाले ही करिए, क्योंकि पूरा पावर बंद करके करना पड़ता है। ऐसा ही मत आन कोई भी कर नहीं सकते हैं डायरेक्टली, पावर बंद करके पूरा करना है। ये क्यों 3phace है ना। अब हम लोग क्या करें, दे दिए हैं ब्लू को दे दिए हैं। अभी नीचे में आके 3phace wire हो गया, 3phace है ये, ये 3phace line है फ्रेंड्स। देखिए ये हम रेड को ब्लैक को रेड बना लिए हैं हम लोग, क्योंकि कलर नहीं मिला इसलिए। देखिए अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, अभी एक रेड, रेड की जगह ब्लैक को दे दिए हैं, मतलब कि उसको हम रेड समझ लेंगे। और येलो है, येलो है ये वायर आके 6 स्क्वायर वायर है ये, सेफ्टी के लिए 4 स्क्वायर में भी चलेगा, लेकिन ये कभी प्रॉब्लम नहीं आना समझ के 6 स्क्वायर डाल दिए हैं। इनपुट भी 6 स्क्वायर है, आउटपुट भी 6 स्क्वायर है फ्रेंड्स। येलो भी कनेक्शन कर दिए हम लोग ऑलमोस्ट। ये अभी ब्लू दे देते हैं, ये आके इनपुट है, ये 3phace main line है, ये 3phace main line बोलते हैं। ये अभी ये ब्लू दे देते हैं हम लोग। ब्लू होने के बाद पैनल रेडी हो जाएगा। और मोटर के पास भी कनेक्शन करना है ना, उसके बाद हम मोटर ऑन करके आपको दिखा देते हैं। देखिए ब्लू वायर भी कनेक्शन कर दिए हम लोग, ऑलमोस्ट हो गया। तो मोटर है ये, ये इनपुट है, 3phace का है। अभी देखिए हमें अभी वायर खींचे थे ना, यहाँ पे हम लोग टेप नीट से डाल के, वाटर प्रूफ टेप डाल के बाद में जॉइंट करते हैं। जॉइंट को सभी एक जगह नहीं करिए फ्रेंड्स, अप एंड डाउन करना है। जॉइंट जब भी करते हैं अप एंड डाउन करना है, मतलब कि एक फेस से नीचे में रहना है और एक जॉइंट, वो हिसाब से करना है। हम अभी ब्लू कर रहे हैं, देखिए ये वाटर प्रूफिंग का टेप है, इसको डाल के ऊपर से फिर इंसुलेशन टेप लगाना है फ्रेंड्स। देखिए ये, ये वाटर प्रूफ टेप है ये। जब भी अगर जॉइंट पानी में पड़ जाएगा तो प्रॉब्लम नहीं रहेगा इसको। वाटर प्रूफिंग का टेप है। उसके बाद अभी ऊपर से एक लेयर, एक दो तीन लेयर है ना, इंसुलेशन टेप लगा देना है। हम्म, ये हो गया। अभी हम लोग नेक्स्ट वायर पूरा कनेक्शन करके मोटर ऑन करके दिखा देते हैं फ्रेंड्स। हो गया, ब्लू वायर पूरा जॉइंट हो गया है। देखिए जॉइंट्स अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंस में है। अभी हम लोग क्या करना है, सिर्फ मोटर ऑन करके आपको दिखा देते हैं जो चिपिंग किया हुआ था। देखिए फ्रेंड्स एक बार दिखा देते हैं और अभी मोटर ऑन करके आपको मैं दिखा देता हूँ। देखिए अभी ऑन करेंगे मोटर और सीमेंट भी डाल दिए हम लोग अभी। देखिए मोटर ऑन करेंगे, चलेगा। देखिए मोटर स्टार्ट हो गया, ग्रीन लाइट भी आ गया है, मोटर परफेक्ट चल रहा है। और सीमेंट भी करवा दिए हम लोग जो चिपिंग किए थे वो भी डाल के पूरा परफेक्ट हो गया फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you for watching.